बात करने के लिए लॉग इन करें www.astrotak.com बात करें तो नाकान गला यानि की ENT का कारग्रह माना गया है इन चीजों का ये प्रतिनिद्ध करते हैं अब जो 21 अगरस्त को बुद्ध कन्या राशी में प्रवेश करेंगे तो उनका किस राशी पे क्या प्रभाव होगा और किन पे इनका नेगेटिव प्रभाव आएगा आ मामा का भाव भी माना जाता है 6th house को तो कन्या राशी में बुद्ध का प्रवेश मेश राशी वालों के लिए अच्छा होगा जो बच्ची competitive exams में बैट रहे हैं या exams देने वाले हैं उनके लिए समय अच्छा है और आपके मामा पक्ष से आपके रिष्टे और मजबूत हों वो उनके 5th house में है 5th house जो है शिक्षा का प्रेम का भाव माना गया है संतान का भाव माना गया है तो इस भाव में बुद्ध का गोज़ा है तो education के point of view से ये समय अच्छा है relationship के point of view से भी ये समय बहुत अच्छा है इसके साथ साथ संतान प्राप्ति की जिन लोगों को इच अच्छा है उनके लिए भी ये समय बहुत positive रहेगा तो ये overall love relationships के लिए अच्छा है तो overall ये समय आप लोगों के लिए अच्छा है आपको education में फायदा मिलेगा अपने relationships में फायदा मिलेगा और अगर आपके इच्छा संतान प्राप्ति की है तो वो भी पूरी होने की पू ही राशी में उनका गोचर है ये गोचर उनके fourth house में होगा यानि की भूमी वाहन और परिवारिक जीवन के भाव में ये गोचर बुद्ध का है तो भूमी के point of view से या फिर वहन के point of view से कहें तो बहुत अच्छा समय है अगर आपकी इच्छा है क्योंकि अपने ही भाव में गोचर कर रहे हैं तो ये समय आपके लिए अच्छा है अगर आप चाहते हैं कोई property खरीदना या कोई वहन खरीदना तो ये समय आपके लिए अच्छा है परिवारिक समय भी आप परिवार के साथ अपना समय बिताएंगे और खुश रहेंगे दोस्तों अब हम बात करेंगे करकराशी के लिए जो गोचर है ये उनके थर्ड हाउस में है तो थर्ड हाउस को कॉम्मुनिकेशन का भाव माना जाता है जोटे भाव माना जाता है तो इस समय आपकी जो और अच्छी होंगी जो लोग जर्नलीजम से जुड़े हुए हैं या फिर कॉम्निकेशन राइटिंग स्किल्स उनकी जो लोग राइटिंग के काम से जुड़े हुए हैं उनके लिए अच्छा है वो अपने आपको भैतर तरीके से रिप्रेजंट कर पाएंगे और चोटे भा भाणी के भाव में परिवार के भाव में अच्छा है आप जजुश्मेंट बहुत बैतर कर पाएंगे आपके परिवार में आपके रिलेशन्शिप अच्छे होंगे अच्छी होंगे फाइनेंस के पॉइंट और व्यु से भी आपको इस समय बेतर रिज़ल्ट्स देखने क में जरूर मिलेंगे अब हम बात करें कि कन्याराशी कन्याराशी यानिदिक अपने लग्ण में गोचर है बुद्ध का तो यह जो लोग करने अराशी कि यह बहुत बुद्धी मानींसे सोच समझ करके सोच विचार करके अपने लाइफ को आगे बढ़ाएं तो इनके लिए यह समय और भी अच्छा बहुत शुबफल लेकर के आने वाला है लेकिन आपको over confident नहीं होना है अपनी वाणी पे आपको control रखना है अचानक में किसी को भी कुछ भी मत कह दीजेगा health point of view से भी ये समय आपके लिए अच्छा है शुबब है इसके साथ साथ अगर आप shades of green पहनते हैं तो ये समय इस समय को आप और सकारात्मक अपने लिए बना सकते हैं अब हम बात करेंगे तुला राशी के बारे में तुला राशी का ये जो गोचर है तुला राशी में ये 12th house में होगा इस house को बोला जाता है foreign travels, expenditure, hospitalization का भाव माना गया है तो इस समय आपको पूरा पूरा ध्यान रखना है कि जिन लोगों का import, export का business है उनके लिए अच्छा है उनकी बातचीत अच्छी होगी communications अच्छे होगे उनके तो उनको results बहतर मिल सकते हैं जो out bond MNCs में काम करते हैं उनके लिए भी ये समय अच्छा है लेकिन अकारण खर्चे बढ़ने का भाव है तो आपको खर्चों के उपर अपने लगाम कसनी है आपको ध्यान देना है कि आप बिना बात पे पहले खर्च कर दें और उसके बाद में पच्छता है तो इस चीज का आप ध्यान रखिएगा और अपनी सेहत का भी ध्यान रखना आपको बहुत जरूरी है अब हम बात करेंगे व्रिश्चिक राशी के बारे में व्रिश्चिक राशी के लिए ये जो गोचर है उनके 11th house में है लाब के भाव में हैं बड़े भाई बहन के भाव में हैं आपका इस भाव को हम आपके चाचा के भाव भी मानते हैं तो इस house में बुद्ध का गोचर आपके लिए शुबफल वाला है अगर आपके जॉब में आपको appreciation मिल सकता है आपको award मिल सकते हैं और आपका जो आपके पिता पक्ष यानि की चाचा से अगर relationship कुछ भी अगर मतभीद था तो वो भी दूर होने की पूरी-पूरी संभावना बनेगी और लाब का समय है आपके लिए लेकिन महनत जरूर करिए बिना महनत के तो लाब नहीं मिलने वाला है तो इसलिए महनत से एक कदम भी पीछे नहीं रहना है आपको जितनी महनत करेंगे उतना आपको फल यानि कि आपके महनत का फल इस समय में आपको जरूर मिलेगा अब हम बात करेंगे धनु राशी के लिए जो गोचर है उनके 10th house में है और धनु राशी के लिए ये 7th house और 10th house के lord हैं तो बुद्ध इनके लिए बाधकेश भी होता है धनु राशी के लिए बुद्ध बाधकेश भी होता है इसलिए इनको अपने relationships पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है लेकिन अगर हम business या फिर website या फिर job के point of view से बात करें तो ये समय उनके लिए अच्छा है इस समय में उनको नए नए opportunities मिल सकती है उनको financial growth हो सकती है financial stability उनके life में आ सकती है लेकिन आपको ध्यान रखना है अपने relationships के उपर क्योंकि ये बाधकेश भी है खुद अब हम बात करेंगे मकर राशी के बारे में मकर राशी के लिए जो गोचर है उनके 9th house में 6th house मिथुन की राशी है और 9th house कन्या राशी है तो आपको इस समय ये जो भाव है ये पिता का धर्म का long travels का भाव है तो इस समय में आपकी चोटी मोटी यात्राय भी हो सकती है आप दूर कहीं पर धार्मिक यात्रा भी कर सकते हो आपके पिता से आपको सही योग मिलेंगे लेकिन आपको health के point of view से ध्यान देना बहुत जरूरी है चोटी मोटी परेशानिया जैसे ENT कानमे दर्द आपको गले में तकलीफ हो सकते है तो इस चीज का आपको ध्यान देना है अ अब हम बात करेंगे कुमराशी के लिए यह जो house है यह fifth and eighth house के lot है और उनके eighth house में यानि की कुमराशी के eighth house में गोचर हो रहा है बुद्ध की राशी का यह जो भाव है इसको अकस्मिक घटनाओं का भाव कहा जाता है और इसके साथ-साथ यह आयू का भाव भी माना जाता है तो आपको इस समय पे अपने जो लोग ओकिल साइंस का अगर रिसर्च वर्क जो लोग करना चाहते हैं उसका भी भाव यह कहा जाता है eighth house को तो eighth house में जो लोग किसी subject पे रिसर्च करना चाहते हैं उसके लिए अच्छा समय है और किल साइंस जो लोग पढ़ रहे हैं उनके लिए भी यह समय बहुत अच्छा है तो आप इस समय का लाब उठा सकते हैं जो रिसर्च आपकी लंबे समय से पैंडिंग है उसको आप पूरा कर सकते हैं लेकिन आपको भी इस समय सेहत का ध्यान देना बहुत जरूरी है अकस्मिक घटनाओं का कोई ध्यान नहीं दे सकता ह लेकिन आपको अपना एक कदम आपको सुच समझ के रखना है बहुत संभाल करके अपने इस अगले समय को आप निका लिए और रिसर्च वर्क में आपके लिए बहुत ही अच्छा समय है अब हम बात करेंगे मीन राशी के बारे में मीन राशी के लिए यह जो गोचर है वो नए लोगों से जूड़ सकते हैं पार्टनर्शिप कर सकते हैं लेकिन रिलेशनशिप में थोड़ा तनाव हो सकता है उतार चड़ाव आपको देखना पर सकता है तो रिलेशनशिप को अपने संभालिये और बिजनस के पॉइंट आपके लिए अच्छा समय है तो इस समय का आप business में बहुत फायदा उठा सकते हैं अगर आप job करते हैं तो उसके लिए भी अच्छा समय है आपके लिए नई opportunities आपको मिल सकते हैं आपके communication skills भी improve होंगे और आप अपने बोल जाल के तरीके से लोगों को impress करने में भी कामियाब होंगे दोस्तों तो इसी तरह की जानकारी के लिए आप सभी देखते रहिए एस्ट्रो तक थैंक्यू सो मज़ आप सभी का दिन शुभ हो